असलाम अलेकुम, मैं हुरान अजीम और आप देख रहे हैं आपका अपने यूट्वीब चैनल साइंसिफाई यूरसल तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब ने किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें और अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को अपने रिलेटिव को चैनल को शेर करें ताकि उनका भी फाइदा हो सके ठीक है जी, तो आज जो हमने टॉपिक डिस्कस करना है, वो हमने क्या करना है बेसिमर प्रोसेस हमने देखना है, हमने पिछले जो टॉपिक देखा था, उसके अंदर ओपन हर्थ के अंदर हमने स्टील की मैनिफेक्टिरिंग को देखा था, तो हमारा जो दूसरा जो प्रोसेस था, वो क्या था, बेसिमर प्रोसेस ओपन हर्थ और बेसिमर प्रोसेस के परक केंदर फर्क क्या है खुर्पन हर्थ जो प्रासिष्पता उसके अंदर हम कास्ट आइरेन, राट आइरेन, स्टील के स्क्रइप्स वगारा जो तेए बगाये के जहार्ज होते हैं स्क्रैप्स वगारा तो उनको भी हम यूज्ज कर लेते हैं किस्जिस के लिए स्टील बनाने के लिए ठीक हåências लेकिन अब भी यहां पर बेसेमर प्रॉसिस यह स्पेस्विक होता है किसके लिए कास्ट आिरेन के लिए कि हम वहां से क्या बनाएंगी सिरफ स्टील बनाएंगी ठीक हåindest तो हम स्टार्ट करते हैं तो बेसिमर प्रोसेस जो है उसके अंदर सबसे पहले क्या आता है बेसिमर कर्णवर्टर अब बेसिमर कर्णवर्टर मैं साइड पे दिखा दूँगा कि बेसिमर कर्णवर्टर होता क्या है तो उसके अंदर बेसिकली क्या होता है पेर्ड शेप वैसल होता है ये क्या होता है पेर्ड पेर जो है उसकी तरह नाशपाती की तरह क्या होता है उस तरह का शेप का वैसल होता है और ये किश्ची से बना होता है steel plates के साथ बना होता है ठीक है यह जो है steel plates के साथ बना होता है फिर उसके बाद क्या है कि at the bottom number of holes for hot air अब bottom में क्या मुझूद होता है यहां पर bottom में यहां पर जो मुझूद होता है holes वगरह मुझूद होता है quishes के लिए आर जो है वो inject भी हो सकती है और बाहर भी निकल सकती है ठीक है जी और तीसरा जो point है वो क्या है कि held on central axis held on central axis can be tilted for feeding and pouring out अब ये central axis पर बीच में यहाँ पर जो है वो central axis लगा होता है ये और ये क्या करता है कि अब इसको tilted कर सकते हैं मतलब इसको घुमा सकते हैं ठीक है जब घुमाएंगे इस पेर शेप जो है कि सिलेंडर है या जिस वैसल है जब घुमाएंगे तो पहले हम उपर से inject कर सकते हैं में डीडियल को जब घुमाएंगे तो क्या होगा कि वो पोर आउट हो जाएगा क्लेरोजे की बात तो इस तरह हम क्या कर सकते हैं कि बेस्मर कर्णवर्टर को explain कर सकते हैं आपने दूसरी हेडिंग जो बनानी है वो किसके बनानी है feeding the charge मतलब उसके अंदर जो material हमने put करना है वो कैसे करना है कि pig आर कास्ट आइरन जो है हमारे पास वो हमने डालना है blast furnace और साथ में हमने क्या डालनी है hot air blast ठीक है तो कास्ट आइरन और hot air को हम दोनों को क्या करेंगे introduce करेंगे into the converter converter में हम इन चीज़ों को डालतेंगे फिर वहाँ पर जो oxidation processes होंगे जो क्या करेंगे impurities को remove करना है जहां से हमने तो वो कुन-कुन से होगे carbon weekend oxygen के साथ मिलके क्या बना देगी carbon monoxide silicon oxygen के साथ मिलके क्या बना देगी silicon dioxide and mayganese oxygen के साथ मिलके क्या बना देगी mayganese oxide अब यहां पर जो है स्लेक भी बनेगी अब स्लेक कैसे बनेगी जो मेंगेनीज उकसाइड है वो सिलिकान डायोकसाइड के साथ मिलके क्या बना देगी स्लेक बना देगी ठीक है अब यहां पर आगे जो है वो क्या है ऑक्सिडेशन ऑफ कारबन अब ऑक्सिडेशन ऑफ कारबन एक तो process यह है, कि मतलब oxygen के साथ react करके क्या बना सकती है, क्या बना सकती है, carbon monoxide, अब दूसरा जो process है, वो क्या है कि carbon monoxide produce at the mouth with blue flame, अब दूसरा जो process है, वो क्या है, कि blue flame के जरिए mouth पर भी produce हो सकती है, वो कैसे produce होगी, कि वो iron के साथ क्या करेगी, sometimes react करती है, और वो क्या यह oxygen के साथ, मतलब iron जो है, जब oxygen के साथ react करेगा, तो क्या बनेगा? hematide बन जाएगा. अब यह जो हematide है, यह carbon के साथ react करेगा, और क्या बनादेगा? carbon monoxide. अब जब carbon monoxide बन रहा होगा, तो इसका flame रहोगा, blue flame होगा. ठीक है? और यह जो blue flame है, यह कितनी देर तक रहेगा मैंने टाइम लिख रख रहेगा कि 10-15 मिनट्स तक यह ब्लू फ्लेम रहेगा देन उसके बाद क्या हो जाएगा डिसपेर हो जाएगा डिसपेर होने का मतलब क्या होगा कि यहां पर जो कारबन है वो फुली ओक्सेडाइज हो चुकी है ठीक है देन उसके बाद हमारे पास जो सेकिंड लास्ट पॉइंट रह जाता है वो क्या है अडिशन ओफ फेरो मेगनीज अब अडिशन ओफ फेरो मेगनीज किसी के लिए है कि पहले तो जो फेरो मेगनीज है वो एड़ करते हैं किसी के लिए कारबन की परपोर्शन को क्रेक्ट करने के तो इसके बाद जो हमारे पास Steel हासिर होगा उसकी जो proportion होगी वह भी क्या हो जाएगी उसके अंदर जो IMPURITY होगी वह भी कम हो जाएगी या हम उसको ज्यादा भी कर सकते हैं ठीके जै लेकिन अमूमी तोर पर हम क्या करते हैं कास्ट इरेन से बना रहे हैं और उसके बाद अब मेगनीज, जो फेरो मेगनीज के अंदर मेगनीज जो एड़ कर रहे हैं, वो किश्चिस के लिए हो सकता है, हार्डनेस उसकी जादा करने के लिए, उसकी स्ट्रेंथ को जादा बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं, हम मेगनीज को एड़ करते हैं, लास्ट अब वो जो फेरोसिलिकान है, जो नाइट्रोजन है, वो क्या करेगी, मतलब इन गैसेस के साथ रियक्शन करेगी, और क्या बनाएगी, कम पाउंड्स बनाएगी, नाइट्राइट्स वग quisρα बनाएगी, अब वो क्या होगा, वो बाहर निकल जाएगी, अब जैसे aluminium जो है, वो nitrogen के साथ मिलके क्या बनाएगा, aluminium nitride का बनाएगा, और वो क्या करेगा, हम उसको असानी से बाहर निकाल सकते हैं, clear हो जी गी बात, तो इस तरह हम क्या कर सकते हैं, besimmer process के जरीए steel को बना सकते हैं, तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, besimmer converter, besimmer converter के अंदर मैंने आपको बताया कि bear shape है, vessel और steel plates का बना होता है, और फिर क्या है, at bottom जो है, वो क्या है, number of holes है, किशिज के लिए, hot air के लिए, head on the central axis can be tilted for feeding and pouring out, मतलब central axis पर है, उसको हम tilted कर सकते हैं, मतलब पहले तो हम उपर से डालनें, ठीके लिए, और फिर tilt करके नीचे ले जाएं, ताके pouring out हो जाए, जब क्या बन जाए, product हमारे पास बन जाए, ठीके लिए, उसके बाद feeding the charge, pig iron या cast iron और hot air जो है, उसको हमने क्या करना है, converter में introduce कर है, देन उसके बाद क्या होगा, कि उसके अंदर impurities जो होगी, वो क्या बनाएंगी, oxides बनेंगे, और देन उसके बाद मेगनीज का oxide और जो silicon dioxide है, वो क्या बना देगा, मेगनीज का silicate बना देगा, या slake बना देगा, अब जो oxidation of carbon है, वो अलैदा भी हो सकती है, वो कैसे वो blue flame के जरिये बनेगा, और blue flame किस time तक रहेगा, ये 10 to 15 minutes तक रहेगा, ये indicate करेगा, कि 10 to 15 minutes के बाद blue flame खतम हो जाएगा, मतलब carbon पूरा का पूरा क्या हो चुका है, oxidize हो चुका है, उसकी extent बताएगा कि कब तक वो जो है, carbon oxidize हो गया है, उसके बाद addition of eromagnes, addition of eromagnes किसके ओसके लिए कर सकते हैं कि correction of carbon proportion, carbon का जो proportion है वो impurity के तोर पर है, उसको proportion को हम कम करके quality को बढ़ा सकते हैं, style की, उसके बाद hardness और strength को भी क्या कर सकते हैं, feromeganese और क्खास ओर मेगनीज को Cara कर सकते है, strength और hardness को दोनों को हम क्या कर सकते हैं, ज्याद्अ कर सकते हैं, last में जो हम नाइट्रोजन के नाइट्रोजन हैं, कार्बन हैं, अक्सीजन हैं, यह सारी चीज़े जो हैं, अब इनको रिमूव करने हैं, तो फैरोसिलिकान या अलमीनियम वगरा जो हैं, उनको हम इस्तमाल करेंगे, वो क्या करेंगे, नाइट्राइड्स वगरा जो हैं, अलमीनियम अब कर सकते हैं डेस्टेमर प्रॉसेस के जरीए ठीक है तो आगे हम एक नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट टॉपिक लेकर आएंगे तब तक के लिए अलाफिज